बाइयर रामराम हमें उंदेली चुकरी से नीधा जो अभे हमें गांधी आसरम में जिनके अनुस्त पर जन गांदी जी यह गूंज रहे हैं कहूं ना कौँं जी जी ने पड़ोenne आचा विनौभा भाव भी भूदान अंदोलन के प्रणेता रहे हैं जहनिक गीता भी लिखी है कर्म पे आधार नक्यूत्र सद्धान्ते गुरूसों ने जो चीच करी है भुदान अंदोलन के प्रणेता विनोबा भावे की जहनती केवल जो नहीं के फोटू पे जनु चड़ादा माला चड़ादा या सूथ चड़ादा इत्ते पे नहीं बलकि सबसे अच्छो जो के कर्म रूप साधना कर्म में हुए सामिल कर वो अपने जीवन में उतार वो जो एक अच्छ बाव जह देखा वह यह फड़ुआ रु या आज विनोवा भावे की जहनती है आचाय विनोवा भावे ने बहुत कशुदा वही देश के और जब देश में अलग अलग चीज़ें जब आजादी के बाद संकट हते बड़े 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 उन संकटन के मुक्ति दिलावे के लाने उनने भूदान अंडल चलातू और जमीन दान में लेके वही देश समाच के कल्यारा के लाने उनने संपो दो भूदान अंडलन के प्रणेता आचाय विनोवा भावे किया जहनती है हम एटीम में वही आँ अंकित के बड़ा अंकित भावे तनक आ जहाँ जागत को नारो भी सबसे पहले नहीं नहीं दौतो बिनोवा भावे जी ने आसे जब देश में संकुचत मान सेकता कि जह हिंद जह भाराद जह हंदोस्तान हमाऊ देश सीमेदबात तब आचाय बिनोवा भावे जो गीता के सिद्धान के कारत कर आते काम कर रहे थे उनने जह जगत को एक जो नारो दो कि हमें सर्व अंकेत आज आचा बिनोवा भावे की जहनती है कैसो का कारका में जो आज हम सब लोग सुबह से ही गांती आस्रम में बड़ा एक उतसाय की साथ काम कर रहे हैं सुबह हम सब लोगों ने सर्व धर्म प्राथना की और सर्व धर्म प्राथना के अलाबा हम लोगों ने यहां च पत्रित होंगे और आचार विनोबा भावे के जीवन पर प्रकाश डालते हुए आज उनकी विचार की किराब प्रासंगिकता है इस विशाय पर चर्चा करेंगे हमारे बीच में कुछ ऐसे गांधी वादी लोग भी होंगे जिनोंने भूधान आंदूलन में गांधी जी बिन और मंगरोठ जो उरही में उस समय पढ़ता था पासई में है मंगरोठ सबसे पहला ग्रामदान हुआ था तो इस तरीके से ऐसे बहुत सारे प्रासंग है जो बिनोबा जी ने पूरे देश दुनिया में चलाए और मैं देश दुनिया इसलिए कह रहा क्योंकि वह पूर्वी बुदान अंदोलन को बड़ो लोग किताबाने पड़ा था और जो तुमने लास्ट बता था हमें पूछे वाले थे कि आखर जमीन काय के लहने ने मांगी थी गरीवन के देवे यही कंसंग और भी कचुक कर रहा है तो उस समय आप हम सबको पता है कि जो भारत की स्थिती थ खास तोर से भारत आजाद होने के बाद हम सबको पता है कि उसमें 40 करोड आबादी थी उसमें से 2-3% लोगी साक्षर थे मांगी असक्षित लोग थे और खास तोर से हरजनों की समस्या बड़ी गंबीर थी हमें भी पता है कि गांदी जी जितने आंदोलन अपने प्रार्म क करते थे वो दलतों की वीच से स्टार्ट करते थे और उन्होंने हरिजन भी कहा था क्योंकि एक संकुचित मान सकता थी और संकुचित मान सकता गांदी जी ने गुलामी तक तो उसको समाधान करने के लिए बढ़ते गए लेकिन उनने जो मेरे सपनों का भारत देखा था वो कांचन मुक्ती के तहद सर्वुदय समाज का सम्मीलन था सिवराम पल्ली हैदराबाद में एक जगह है तो बिनोबाजी पावनार आस्रम बर्धा से तेंसो मील की पैदल यात्रा करके गए क्योंकि वो कांचन मुक्ती आंदूलन चलाते थे वो कहते थे बिना पैसे के कैसे जीवन जी आ जाए वो ऐसा करते थे तब जब वो सिवराम पल्ली सर्वुदय समाज के सम्मीलन में गए तो वहां दल्दों ने बिनोबाजी को घेल लि थे तब उनने कहा क्या किया जाए तो उन्हीं हरजनों ने कहा कि बाबा हमें 90 एकड़ जमीन दे दो तो उससे हम आपस में अपनी खेती करने लगेंगे और हमारी समस्य सख़दम हो जाएगी तब बिनोबाजी जब पूचम पल्ली में भरमन कर रहे थे तो एक रामचंद र आया क्योंकि बिनोबा जी बड़े आध्यात्मिक बेक्ती थे और उसरवुद है कि उनका सिद्धान्त था वो बड़ा अटल सिद्धान्त था वो चायती थी कि हमारा तुमारा नहीं सबका भला कैसे हो तब उनने काया कि भगवान निश्चित मुझसे कुछ कराना चायता है और वो उसका माद्ध हम रामचंदरेडी बनी तब वो जाकर कि पूरे भारत की उनने आत्रा की और लगबख 15 वर्स उनने आत्रा करके 44 लाक एकर जमीन भूदान की रूप में प्राप्त की और 10 हजार गाओं का ग्रामदान हुए और टीकमगर जिला पूरा जिलादान पांच है तो छटमा और मुझे आपसे जमीन चाहिए और लोग बड़े खुसी खुसी देते थे और इस तरीके से उनने पूरा यांदूलन चलाया गरीबों को जमीन माटी उसके बाद इसी दोरन जब वो गुजर रहते तब 1960 में वो चंबल से गुजरे तो वहां आप हम सुनी वहां गय तो वहां जितने ढाकूत है उनने समर्परं किया और सरकार के साथ उनने बात करा है इनकी समस्याओं का सम elétधान करवाया और सारे ढाकून ने सम hanging करके दिया बाबा की सर्व को जमीन दी और सभ एक सहय शरल जो मुख विचार धरा का जीवन था पत्री में लो और समाज में एक सरवंगीन विकास कैसे हो समानता कैसे आई इसके लिए पूरे जीवन प्रयासरत रहे ऐसा उनने काम किया बाद में 1976 में उनने गौबत निसेद का अंदूलन भी चलाया तब उस समय सरकान ने उनके साथ मिलकर कि पूरा गौबत का जो आंदूलन समर्थन किया ऑर इस समय केरल और वंगाल क्यमकि वहां का जो जलबाईवा वाला के वहां की लोगों के लावज जबन गौबत निसेद आंदूलन भी बागीदारी खी और बाबा बिनुबा ने गौबत के आंदूलन भी चलाये उसके बाद सराब बंदी का अंदूलन भी चलाए, बहुत सारे अंदूलन चलाए, क्योंकि गांधी जी के बाद जो गांधी जी का सपना था, सरवुदै समाज का, वो बिनोबान आगे जाकर आगे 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 और बढ़ाते गए, काम करते गए लोगों के बीच में, व वो मानते थे, भगवान ने मेरा जना मीच लिये दिया, वो बहुत सारी प्रियोग भी जीवन में करते गए, और हरी जनों को खासतोर सुन से एक बड़ी आसा रहती थी, वो उनके पास में आ करके एक बटबरक्ष मानते थे, कि इनकी चाया में बैटके हमें कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा, और ऐसा नहीं केबल हरजन सरकारें भी उनसे सलाय लेने आती थी, इंद्रागांधी बिनुबा जी से पावना रास्त्रम आती थी सलाय लेने, और जब योजना आयक बना, बाबा को नहरू जी नहा भी बलाय थी, नहरू जी को भी वो योजना आयक में कीसे हरजनों का उध्धार हो और सब में समानता आये समावेशी वेकास हो इसके भी उनने उनको जाके बताया था क्योंकि कांचन मुक्ति चलाती तो हमें सब पैदल ही चलते तो पैदल जाके सारी बात बताती थे एक और महत्पूर्ण काम जो उनने किया वो सांती सेना का काम था क्योंकि उस समय जो खास तोर से दक्षन में कमनिस्टों के द्वारा जो आतंक था वो जादा था तब बिनोबा कहते थे हिंसा लोगों के बीच में थी क्योंकि अब जो उच नीच की लड़ाई बहुत जादा थी भारत आजात तो हो गया था लेकिन अभी भी उच नीच बहुत जादा थी तब बिनोबा ने कहा कि हम एक ऐसी सेना खड़ी करेंगी जो अहन सात्मा करूप से काम करेगी और यदि कोई तलवार वाला भी उनके सामने आएगा तो उसे भी इतना अपनी आपको कश्ट देंगे कि सामने वाली की आत्मा को पिखला देंगे तो ऐसी उनने सांती सेना खड़ी की और सांती सेना के मादधम से पूरे भारत में उनने जगह जगह उनका मानना था कि 40 करूड है दिया आबादी तो हमें कम से कम एक करूड लोग सांती सेनक चाहिए जो यहां की सारी समस्याओं का समाधान करेंगे लोगों की बीच में जा करके काम भी करेंगे क्योंकि लोकसेवक जो उनने बनाये थे लोकसेवक का काम यही था जो गांधी जी भी कहते थे कांग्रिस का काम होने के बाद लोग से बख इस देश में गांधी के काम को बढ़ाएंगे लोगों की बीच में जाकर के काम करेंगे वो बाबा विनुबा ने आगे बढ़ाया और वो ऐसा करते करते पूरा जीवन बैतित किया बाद में उन्हें पहला एसिया का नोबिल प्रोसकार भी मिला और भारत रतने भी सतासी में मिला इस तरीके से बाबा का जीवन हम लोगों को बहुत प्रेड़ना देता है उनके एक ब्रह्मचारी जीवन था और पूविता और उन्हें गीता को अपना सरवस्त समाना जब बैक गीता मा क्योंकि माराटी में मतलब मा होता और उन्हें काया कि गीता एक ऐसी चीज़े मेरी मा से बढ़कर भी है क्योंकि मुझे सब कुछ देती है तो गीता को नहमें सा आंगे बढ़ा है इसके बाद इस्तित प्रगदर्सन जो है गीता के दुतियत द्याय के जो 18 लोग इ आज गांधी संस्ताओं में जो प्रातना होती उसमें एक नाम माला है वो भी बिनोबा जी ने कई धर्मों से मिला करके उसको बनाया ऐसा बाबा बिनोबा का एक सरवधर्म संभाव का जीवन था जो आज भी हम सब लोगों को बहुत प्रेड़ना देता है और आज के जहां अब हिंसा का माहौल थाए वहाँ बाबा बिनोबा और गांधी जी का जो विचार है वह हम लोगों के रास्ता भी दिखाता है गीताइ मिसन भी एक चलत रहुं में सुनी तो गीताइ मिसन भी नाम सुनें वह वो में सनको का मतलग वह आभी जो एक पावनार जब हम लोग पूरी गीता लिखी भी है अपने उसमें पढ़ने के बाद गीताई लिखी तो उसको वहां पूरे उनका जो गीता मंदर है वो गोखोर की आकरती का है उपर से जब देखते सेटल मतला ड्रॉन से तो गोखोर आकरती का है पूरा बना पत्थर में है वो पत्थर में अंके थ है उन्हें इनको अपना कुल गुरू तक माना है और उनकी पूजा इस तरीके से की have तो वहां की लोगों के लिए तो आज वो भगवान की तरह भी है और लेकिन वो अपने आपको भगवान कभी कहते थे हमेशा कि हमें भगवान मत मानिए लेकिन जो विचार हैं उनमें अधी कमिया है तो कमिया भी नकालिए लेकिन जो समाविस्ता का सिध्धान्त वो महत्पू देदा हुई है जबकि ऐसे व्यक्तित रहे हैं जैसे संत रहे हैं जैसे समाजी जगत के कल्याण के लाने ऐसो मंत्र फूक के चलेगा बड़ी-बड़ी माला पेर के भी आद नहीं करते लेकिन उनके नाम पर पूरी किताब वह चाहिए पूरो कोर्स वह चाहिए इसलेवस लेक आता जानत है कि आच्छा विनोबा भावी ने कायुक दंदो है अंके ते कच्छु और भी जानकरी हम लेवो चाहिए इसी तरीके से एक और इनकी महत्पूर्ण बात है जो आज की नौजबान पीड़ी के लिए महत्पूर्ण है वो हमेशा जो गड़त है तो बिनोबाजी गरित में उनकी बड़ी आस्ताति क्योंकि गरित से उनका ऐसा मानना था कि जो बचों का एक विकास है मान से को ओर के बचों का नहीं बढ़ों का भी तो इससे खुलता दुमाग खुलता कल्पना सकती बढ़ती सोचने समधने की चमता बढ़ती तो इसलिए विनोबाजी गर वो आज भी विद्धिमान है इसके लावा बिनोबा जी हमेशा उनने तीन मंत्र दिये थे उनके जो तीन में सिध्धान्त देवो थे कि विनोबा करनाटक में भूदान यात्रा चला रहे तब उनने जय जगत का नारा दिया था उनने कहा था कि हम जाती पाती और संकीन मान सकत जय हैंद जय भारत की अपए एक जय जगत की बात सोचें क्योंकि वो कहते हैं कि जब सूर और चंद्रमा तो किसी के नहीं है वो सबको समान रूप से प्रकास देते ठंड़क देते प्रत्वी को हम माट नहीं सकते आकास को हम लांग नहीं सकते तो फिर इस अंकीनता क्यों तो वो कहते हैं जय जगत हमारी भावना होना चाहिए तो उन्हें तीन इस सिद्धान जो दी वो कहते हैं कि हमारा जो नारा है वो जय जगत है और हमारा जो मंत्र है वो जय जगत है हमारा जो तंत्र है वो ग्राम सोराज होना चाहिए कि ग्राम सोराज ही कैसा लक्ष है जिस में पंधारे के सानती अजब के लिए जया जगत का है और अजब मैं ताम अम्हें चाह्श में अधी कैसे सानती आई जया जग्शा पर किया हं जो से में बहुम होता है और दुनिया दाई से मतलब नहीं गया बिनोबा जी ने गड़त की वाद जिसे कई के तंत्र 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 के खुलत हैं पूरी तंत्र जित्ते हैं मास पेसी सब कुछ बिस्तार होते हैं गड़त अधिसी करते हैं तो मुबायल और गूगल के भरोसे आदनी होगा जा इस्तित ग्राम सुराज तो खत्मयों को सरकार नियोजन वनाई पंचाई ती राच्की लोगारियल हाद विवस्ता लड़ता है मार रहा है काड़ जाइस्तिती है सरवधाई है हमाने सुरे सोनी इंसे जलू पूछें आज विनोबा जी की जहनती आपने का सी को बिनोबा जी से हमें आपके देखो है कि आप लगे रहा साफ सफाई सब्सक्राइब का सी को बिनोबा जी से तो खेर बहुत सीखा हमने उनका गीता प्रिप्चन जब से में पढ़ा जेल में तो मैं सोचा कि मैं जो गीता समझ की सोचता थे कि मार दिने चाहिए लगी जी दब जाए सारी संकाइं दूर कर दी, नहीं, असली है मोय तो हमाई अंदर है, हमाई अंदर है असली कर्षणंथ सब्सक्राइब मंगल में हैं, उसको बुरा ही को भलाई सी जेतल से चैतरिओ अब कहा आज की जमाने में अब गाली ऑ गोली जमाना रavana हो गया। बुरे काम में सफ़ल होने के बजाए अच्छे काम में असफल होना जाद अच्छा है। अच्छे काम भले ही नाव पाए निक बुरा काम नकरो। तो मैं तो यही सोचता हूँ कि भी अब अच्छे करो एक मैंने तमिलनादू कन्यकुमारी में था में लास्ट यर तो यह बस मैंने देखा कि पीशे लिखा था कि अच्छी बात लेकी बीगोड पेले अच्छी बनो फिर अच्छा करो तीनों पर बहुत बढ़िया बात है यह केला संदेश है अगर किसी की बुराई देखना है पहले हम अपनी देखें एक ही खता हम जिंदगी पर करती रहे धूल चेहरे पर ती आयना साप करती रहे हम घंदी जी बहुत बड़े हमारे गुरु प्रवोएं मान ने वाले उनको भी बहुत बड़ा गुरु मानते हैं यसा आद्मी दुar hairst डूल विश्वास्न ने करेarmisad भर होगा तो Geral केंषा एक कि सफाई के मामने ने बहुत पहुत पैईगंबर थी साफ है बाहर असभक्स नक अगर बाहर गंदगी पड़ी है इसका मतलब है this is the reflection of our inner heart यह हमारी अंदर की गंदगी है बाहर की गंदगी नहीं है हम अंदर से साफ है तो बाहर रही नहीं सकता कि सचा ये हे है सफाई और भालाई कि सचाने कोई साथ हो तो में सामय आइलों पूंक टालें के सचाई सफाई में भी बीमार हो जाहें सफाई करेंगी बढलाई करेंगी गेंब्ष all planned ब livresrey यह नहां साथी और नहीं किसी को नहीं बुरा भेराइत कर Mother यहार जी बहुत गनापन है, यह दूर कर, लेकर अपने को कहते हैं, दूर्से को नहीं, हम साहर पर अपने गांधी बादियों को, क्योंकि तो हमाई परिवार के हैं, अपनी लड़की ओको हम डाड़ देते हैं, एक वेले पेस्टे को जे, सब गरीब करने वाली चीजे हैं, अ गांधी ने तो साफ कह दिया, अपने कुदर से प्रेम करो, और सिंपर लेंग में हाई थिंकिंग, ज्यादा चटक मठक न करो, समझे, उनना तो एक लड़की कहती है, बापू, मुझे लड़की बहुत शेड़ते हैं, मैं क्या करूं, तो बापू कहते हैं, तो बापू कहत साफ ब्रेंच कि पाई नी घ्रव को साफ हैं, खिंग कहती हो जाएं, वो नीधी तो रहती हैं, तो बापू कहती है, अरे तो मैं आर बाती रही हैं, एंधरा गान्धी चोट इप्नियंका गान्धी एँ, जो कहती हैं, उनने जहां मेड़की देखिया, तो बढ़कों को बू यह बहुत बड़ी बड़ी मुश्य तन्ना आते हैं मैं गहता हूं जयादा काम में बीमार पड़ा क्या हूं आज आज तो मैंने कम किया है इसलिए आप से बोल रहा हूं तो धरा रहता कहीं बिस्तर पे और लोगों की उमीद करता कोई हमाई पाउंदाव दे लेकिर यहां पे तो अपाउंदावने वाले का सब खेट में करने वाले तो जी खुद इथके रहते हैं तो नहीं परती जैसा तैसा होता है तो हम तो गदा है अभी एक वीडियो बना लिया था तो मेरा उसने कहा किया तुम तो गांदी की तरह लगते हो यह नहीं कुछ कहा अरे बहुत बदाई है आप ऐसे युकपरुस की रूफ जन्मोंत सब में आये हैं, जह जगत का नारा वो तो यह है कि आप जो बचेगी दुनिया प्रेम सही बचेगी, महबबत का पेगाम कश्मीर मोनों ने फेलाया, प्रेम सही, लब टु आल, सब टु आल, सब टु आल, सब से प्यार कर करो और सब की सेवा करो किसी की कुछ सेवा ना करो कोई नाराज होता है हो जाए बहुत दो रोटी जादा गादे वह मुसको और छवा मंगले नाराज ना हुआ हमने कुछ कही सुनी हो और आप तो प्रेज भाई ने सांदर बात कह दें कि वहीं दुनिया के प्रेम से जीत ज चाह सकत लोगरी लाइज ना सुज़े दुनिया में बिग्यापन फिलम ने युवा पीडी विटीन के मोड़ान के सबके वरबात करता संडे मंडे रोजकाव अंडे और ना खाओ डाक्टर के डंडे जा दसा है आदनियन की का इसे आज कि व्यक्तिने विवेक सुन हो के चाहर माध्यवन के टीवी के मीडिया के मोबाइल के और गूगल के देदा हो और यही में नास हो रही है और यही में कोरोना जैसो देद आगे आदनी के खार हो अब हम लेरा विदा भाई या खबर हमने रहे हैं जैराम जी